Hello everyone, आज हम गाना सीखेंगे, गाने को और बजाने को दोनों चीज़। तो गाना कौन सा है? लकड़ी की काठी, काठी पे घोड़ा, घोड़े की दुम पे जो मारा हथौड़ा, दौड़ा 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 घोड़ा दुम दबा के दौड़ा। घोड़ा पहुंचा चौक में, चौक में था नाई, नाई जी ने घोड़े की हजामत जो बनाई। घोड़ा पहुंचा चौक में, चौक में था नाई, नाई जी ने घोड़े की हजामत जो बनाई। दौड़ा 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 घोड़ा दुम दबा के दौड़ा। लकड़ी की काठी, काठी पे घोड़ा, घोड़े की दुम पे जो मारा हथौड़ा, दौड़ा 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 घोड़ा दुम दबा के दौड़ा। तो ये गाना मैंने अभी गाया। अब इसको हम कीबोर्ड पे कौन से स्वर के साथ इसको बजाना है, कैसे बजाना है, वो भी देखेंगे, जानेंगे, सीखेंगे और जो गाने वाले हैं वो साथ में गुनगुनाएंगे। आप इसको आकार में भी गा सकते हो। तो आकार में कैसे गाने का इसको? आ तो अब इसको हम सारे गम के ट्यून के साथ, मतलब अलंकार जिसको कहते हैं या स्वर, स्वरों के नाम होते हैं ना, सारे गम पधनिसा जो है वो आपको पता है, है ना। तो उसके साथ बजाना और गाना सीखेंगे। बजाने वाले को गाना आना जरूरी होता है, कम से कम ये स्वर तो उसको पहचानने हैं, पहचानने हैं। आपको ये वीडियो पूरा देखना है, देखोगे तो आपको पता चलेगा एक्चुअल में क्या हो रहा है, कौन सा स्वर कैसे बज रहा है और आपको क्या बजाना है। पियानो गुरु हो सकता है आपके पास, हारमोनियम हो सकता है। मैं बार बार दोहरा रहा हूँ, अगर आपके पास कोई डिवाइस, 2 या 3 डिवाइस है तो आपने पियानो गुरु डाउनलोड किया होगा, तो उसमें जिसके पास एक्चुअल में ये कीबोर्ड, हारमोनियम, ऑर्गन, कैसियो जिसको कहते हैं वो है, तो वो इसी पे प्रैक्टिस करेंगे और साथ में बजाएंगे और गाते गाते बजाएंगे और सीखेंगे। स्वर के साथ गाना है, आकार के साथ गाना है, शब्दों के साथ गाना है और गाना बजाना भी है। तो क्या है इसके स्वर? सा सा रे ग प ग रे सा सा रे ग प ग रे सा सा रे ग प ग रे सा सा रे ग प प ध ध ध ध प प म म ग ग रे रे सा सा। ये मैंने क्या बजाया? lakadi Ki Kathi, काठी पे घोड़ा, घोड़े की दुम पे जो मारा हथौड़ा, दौड़ा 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 घोड़ा दुम दबा के दौड़ा। फिर से एक बार सुन लीजिए, देख लीजिए और फिर बजाने का कोशिश कीजिए अच्छी तरह से। क्या गाना है, क्या बजाना है, कौन से स्वर प्ले करने हैं। सा सा रे ग प ग रे सा सा रे ग प ग रे सा सा रे ग प ग रे सा सा रे ग प प ध ध ध ध प प म म ग ग रे रे सा सा। फिर एक बार सा सा रे ग प ग रे सा सा रे ग प ग रे सा सा रे ग प ग रे सा सा रे ग प प ध ध ध ध प प म म ग ग रे रे सा सा। तो ये हमारा बजा lakadi Ki Kathi, काठी पे घोड़ा, जिसको मुखड़ा कहते हैं। अब हमें अंतरा बजाना है। अंतरा के लिए हमें तार सप्तक के साथ तक जाना पड़ेगा। तो अंतरा क्या है इसका? प प प सा ध ध प प प सा ध ध प प प सा नी नी ध ध प प म ग म प प प प सा ध ध प प प सा ध ध प प प सा नी नी ध प म ग ग म प प ध ध ध ध प प म म ग ग रे रे सा सा। अंतरा एक बार फिर से क्या है? घोड़ा पहुंचा चौक में, चौक में था नाई, नाई जी ने घोड़े की हजामत जो बनाई। घोड़ा पहुंचा चौक में, चौक में था नाई, नाई जी ने घोड़े की हजामत जो बनाई। तो इसके स्वर क्या है? प प प सा ध ध प प प सा ध ध प प प सा नी नी ध ध प म ग म प प है ना। फिर से एक बार, प प प सा ध ध, प प प सा ध ध, प प प सा नी नी ध ध प म ग म प प ध ध ध ध प प म म ग ग रे रे सा सा। दौड़ा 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 घोड़ा दुम दबा के दौड़ा, lakadi Ki Kathi, काठी पे घोड़ा, घोड़े की दुम पे जो मारा हथौड़ा, दौड़ा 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 घोड़ा दुम दबा के दौड़ा। अब ये सिर्फ बज रहा है, मैं एक बार आपको स्वर गा के दिखा रहा हूं ताकि आपको पता चले। हाँ, सिर्फ स्वर। सा सा रे ग प ग रे सा सा रे ग प ग रे सा सा रे ग प ग रे सा सा रे ग प प ध ध ध ध प प म म ग ग रे रे सा सा। फिर एक बार, सा सा रे ग प ग रे सा सा रे ग प ग रे सा सा रे ग प ग रे सा सा रे ग प प ध ध ध ध प प म म ग ग रे रे सा सा। प प प सा ध ध प प प सा ध ध प प प सा नी नी ध ध प म ग म प प प प प सा ध ध प प प सा ध ध प प प सा नी नी ध ध प म ग म प प ध ध ध ध प प म म ग ग रे रे सा सा। जो बीच में तबड़क तबड़क आता है वो हमने अभी फिलहाल नहीं गाया है। तो वो क्या है, घोड़ा पहुंचा चौक में, चौक में था नाई, नाई जी ने घोड़े की हजामत जो बनाई। टक बक टक बक टक बक टक बक। घोड़ा पहुंचा चौक में, चौक में था नाई, नाई जी ने घोड़े की हजामत जो बनाई। दौड़ा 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 घोड़ा दुम दबा के दौड़ा। lakadi Ki Kathi, काठी पे घोड़ा, घोड़े की दुम पे जो मारा हथौड़ा। दौड़ा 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 घोड़ा दुम दबा के दौड़ा। आप ये वीडियो पूरा देखोगे तो आपको पता चल जाएगा एक्चुअल में आपको कैसे क्या बजाना है। अब दूसरा अंतरा, दूसरा अंतरा क्या है? घोड़ा था घमंडी, पहुंचा सब्जी मंडी, सब्जी मंडी में बर्फ पड़ी तो घोड़े को लग गई ठंडी। टक बक टक बक टक बक टक बक। घोड़ा था घमंडी, पहुंचा सब्जी मंडी, सब्जी मंडी में बर्फ पड़ी तो घोड़े को लग गई ठंडी, दौड़ा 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 घोड़ा दुम दबा के दौड़ा। मतलब अल्टीमेटली क्या है, स्वर वही बज रहे हैं। क्या बज रहे हैं? सारे ग प प ग रे, सारे ग प प ग रे। तो आपको क्या करना है, गाने वाले हैं वो आकार में या स्वर में गा सकते हैं, ठीक है, और शब्द तो है ही, और बजाने वाले साथ में बजाएंगे। तो मुझे लगता है आपको बहुत कुछ पता चल गया होगा इस वीडियो से, आपने पूरा वीडियो देखा होगा ऐसी मेरी आशा है। और आप जुड़े रहिए, कुछ भी क्वेरी हो, कुछ भी अगर आपको क्वेश्चन है तो कमेंट बॉक्स में लिख सकते हैं। मैं मेरी तरफ से पूरी कोशिश करूंगा आपको रिप्लाई करने की, आपको आंसर देने की, आपको जवाब देने की। लेकिन साथ में आपकी मेहनत, आपका जज्बा, आपका जुनून और कीबोर्ड, ऑर्गन, हारमोनियम या पियानो आप कह लो, अगर आपके पास एप्लीकेशन डाउनलोड किया हुआ है तो वो, या एक्चुअल इंस्ट्रूमेंट घर पे है तो वो, ये जज्बा आप में होना चाहिए। और मैं बार बार दोहरा रहा हूँ, आपको वीडियो पूरा देखना है। और सिंगर्स जो है वो शब्द में, आकार में और स्वरों के साथ, मतलब कि सा सा रे ग प ग रे, सा सा रे ग प ग रे, सा सा रे ग प ग रे, सा सा रे ग प प ध ध ध ध प प म म ग ग रे रे सा सा, प प प सा ध प प प प सा ध प प प प सा नी नी ध ध प म ग म प प प प प सा ध प प प प सा ध प प प प सा नी नी ध प म ग ग म प प ध ध ध ध प प म म ग ग रे रे सा सा।
तो इस तरह से अगर आप लोग गाएंगे तो क्या कहलाओगे, क्लासिकल सिंगर भी कहलाओगे। आवाज़ अपनी अपनी अलग अलग होती है, आवाज़ धीरे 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 करके कल्टीवेट करनी है, उसको न्यूट्रलाइज करना है, जिसको कहते हैं नर्चर करना है आवाज़ को भी, और वॉइस को कल्चर करना है। जितना प्रैक्टिस करेंगे, जितना रियाज करेंगे गाने का और बजाने का, आपका गाना है उतना ही निखरता जाएगा, उतना ही उभरता जाएगा। फिर से एक बार जुड़े रहिए, बने रहिए। कुछ भी क्वेरी हो, प्रॉब्लम हो तो कमेंट बॉक्स में लिखिए। I will try my level best to solve it. Thank you very much. Please take care. Good bye.